देखिए, स्टूडेंट लाइफ यानी कि विद्यार्थी जीवन में आपके पास बहुत सारे मौके होते हैं गलती करने के लिए, और आप जितना ज़्यादा गलती करते हैं उतना ही जो है आपको सीखने का मौका मिलता है। देखिए, अगर आप कोई काम करेंगे तभी तो गलती करेंगे। अगर देखिए, अगर आप यूपीएसआई के एग्ज़ाम में बैठते हैं तभी तो आपको पता चलेगा कि हाँ मैं मैंने कौन-कौन सी गलतियाँ इस बार की जिसके कारण मैं फेल हो गया और अगली बार मुझे उन गलतियों में सुधार करना है। तो ये प्रोसेस होता है एक सफल व्यक्ति के जीवन का, ठीक है। पहले गलतियाँ करेगा, उसके बाद गलतियों में सुधार करेगा, उसके बाद फिर लास्ट में जो है सफल हो जाएगा और उसके बाद फिर उसको गलती करने का जो है ज़रूरत नहीं पड़ेगा, क्योंकि उसके पास इतना एक्सपीरियंस खुद हो जाता है कि ज़िंदगी कैसे जीनी है। देखिए, आज है 29 अप्रैल और आज के वीडियो में कुल 11 धमाकेदार प्रश्नों पे हम चर्चा करेंगे जो कि आपकी सभी आगामी परीक्षाओं के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो में बने रहिए और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसकी PDF फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और हमारे Teligram Cannel पे दोनों जगहों पे इस वीडियो के PDF के लिए मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। लेकिन उससे पहले बता दूं, चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिएगा जो लोग नए हैं, और साथ में बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन मिलता रहे आपको। और वीडियो को लाइक और शेयर करना तो आप भूलते नहीं हैं, और आज भी आपको अधिक से अधिक लाइक देना है। देखिए, आज का पहला प्रश्न है कि नैसकॉम ने किसको 2022-23 के लिए चेयरमैन नियुक्त किया है? तो देखिए, अभी हाल ही में जो आपके कृष्णन रामानुजम है, इनको 2022-23 के लिए जो है चेयरमैन बनाया गया है नैसकॉम का। देखिए, नैसकॉम क्या है, इसका पूरा नाम है national association of software and services company. NASSCOM का फुल फॉर्म याद रखिएगा, एग्जाम में बहुत बार पूछा भी गया है। तो नैसकॉम जो आपका है यानी कि national association of software and services company जो आपका है, इसने अभी हाल ही में टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज में एंटरप्राइज ग्रोथ ग्रुप के जो अध्यक्ष हैं जिनका नाम है कृष्णन रामानुजन, इनको 2022-23 के लिए अपने अध्यक्ष के रूप में नियुक्त करने की घोषणा की है। और देखिए, जो आपके रामानुजम जी हैं इस भूमिका में ये भारत में एक्सचेंजर की जो अध्यक्ष हैं और वरिष्ठ प्रबंध निदेशक हैं रेखा एम मेनन, तो रेखा एम मेनन का स्थान लेंगे ये इस पद पर, इसको याद रखिएगा। और देखिए, नैसकॉम की बात करें तो नैसकॉम का मुख्यालय आपका नई दिल्ली में है और इसको स्थापित किया गया था 1 मार्च 1988 को। तो नैसकॉम के नए अध्यक्ष का नाम क्या है, नए चेयरमैन बन गए हैं कृष्णन रामानुजम। अगला कि साल 2022 का पहला सूर्य ग्रहण कब लगने जा रहा है? देखिए, ये बहुत बड़ा सवाल है और सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगर आप कोई एग्जाम देने जाना है तो आपको ये मान के लिए पेपर में छपा मिलेगा। देखिए, साल 2022 का जो पहला सूर्य ग्रहण है ये 30 अप्रैल को लगेगा। तो आज 29 अप्रैल है, कल 30 अप्रैल है। तो कल जो है कितने बजे सूर्य ग्रहण लगेगा ये मैं आपको बता देता हूँ, पंडित जी से पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी। देखिए, साल 2022 का जो पहला सूर्य ग्रहण है ये 30 अप्रैल को लगने जा रहा है और वैज्ञानिक नज़रिए से ये एक खगोलीय घटना मात्र है, लेकिन धार्मिक दृष्टि से ग्रहण की घटना को शुभ नहीं माना जाता है। देखिए, साल का जो पहला सूर्य ग्रहण है ये भारतीय समय के मुताबिक 30 अप्रैल की मध्य रात्रि यानी कि रात में बारह बजकर पंद्रह मिनट से शुरू होकर सुबह चार बजकर सात मिनट तक रहेगा, इसको याद रखिएगा।
और देखिए ये आंशिक सूर्य ग्रहण होगा, यानी कि चंद्रमा सूर्य के प्रकाश के केवल एक अंश को ही बाधित करेगा और ये पूर्ण सूर्य ग्रहण नहीं होगा, इसको जरूर याद रखिएगा। बाकी चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण क्या होता है ये आपको पता ही है। अगला प्रश्न है कि कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र के पर्यटन निकाय से हट गया है? तो देखिए अभी हाल ही में रूस जो है ये संयुक्त राष्ट्र यानी कि यूनाइटेड नेशंस का जो पर्यटन निकाय है, जिसको आप वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन यानी कि डब्ल्यू टी ओ कहते हैं, इससे, इसने खुद को अलग कर लिया है। देखिए जो यूक्रेन के साथ युद्ध चल रहा है रूस का, तो यूक्रेन युद्ध के बीच रूस जो है ये संयुक्त राष्ट्र के पर्यटन निकाय से हट गया है। देखिए जो संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन है यानी कि जो आपका United Nations World Tourism Organization है, इसने 27 अप्रैल 2022 को यूक्रेन पर हमले को लेकर मास्को की सदस्यता को निलंबित करने के लिए वोटिंग से एक दिन पहले ही ये जानकारी दे दी, यानी कि इसको हटाया जाने वाला था वैसे भी, तो रूस ने कहा यार तुम हमें हटाओगे हम खुद ही यहाँ से निकल जाते हैं। तो रूस जो है ये वर्ल्ड टूरिज़्म ऑर्गेनाइजेशन से अलग हो गया है और ये जो है अप्रैल महीने में अलग हुआ है, ये चीज़ जरूर रखिएगा। एग्जाम में प्रश्न पूछेगा कि अप्रैल महीने में कौन सा देश वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन से अलग हुआ, तो ये देश आपका रूस है। और देखिए जो आपका वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन है, इसका जो मुख्यालय है आपका स्पेन के मैड्रिड में स्थित है और इसको 1946 में स्थापित किया गया था। एग्जाम में बच्चे गलती क्या करते हैं, उनको लगता है कि जो यूनाइटेड नेशंस है ये आपका यूएसए में इसका जो है हेडक्वार्टर है, तो इसके सभी निकायों का हेडक्वार्टर भी यूएसए में होगा। तो ये सोचना आपका बिल्कुल गलत है, सावधान रहिए, सतर्क रहिए, नहीं तो फिर एक नंबर का खेला हो जाएगा। देखिए जो वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन है, याद रखिएगा इसका मुख्यालय कहाँ पे है, स्पेन के मैड्रिड में। और अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारतीय महिला हॉकी टीम की किस पूर्व कप्तान का बेंगलुरु में इक्यासी साल की उम्र में निधन हो गया? तो देखिए अभी हाल ही में एल्वेरा ब्रिटो का निधन हो गया है, यहाँ पे इनकी फोटो दिख रही है, जबकि एल्वेरा ब्रिटो है ये जो है पूर्व कप्तान रह चुकी हैं इंडियन महिला हॉकी टीम की। इक्यासी साल की उम्र में उम्र संबंधी बीमारियों के कारण इनका निधन हो गया है। देखिए दरअसल ये तीन बहनें हुआ करती थीं, एक का नाम आपका मैंने आपको मैंने बता दिया एल्वेरा ब्रिटो, दूसरे का नाम था रीटा और तीसरे का नाम था माय। ये तीनों जो है हॉकी में सक्रिय थीं और 1960 और उन्नीस सौ सड़सठ के बीच जो कर्नाटक है इसके लिए खेली थीं, यानी कि कर्नाटक राज्य के लिए खेलती थीं। और इस दौरान इन्होंने यानी कि इन तीनों बहनों ने जो है साथ साथ सात राष्ट्रीय खिताब भी जीते थे। तो काफ़ी मतलब एक तरीके से कहा जाए ग्रेट पर्सनैलिटी थी। और जो आपकी एल्वेरा ब्रिटो हैं, देखिए इनको 1965 में अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था और ये ऑस्ट्रेलिया और श्रीलंका और जापान के खिलाफ भारत के लिए खेली थी।
और अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस देश ने पोलैंड और बुल्गारिया को रूबल में भुगतान करने में विफलता के कारण गैस की आपूर्ति रोक दी है? तो देखिए जो आपका रूस यानी कि रसिया है, इसने जो है पोलैंड और बुल्गारिया को जो है रूबल में भुगतान करने की विफलता के कारण कहा कि हम तुमको गैस ही नहीं बेचेंगे। देखिए दरअसल जो रूस के राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन, ये चाहते हैं कि इनसे कोई भी कुछ भी खरीदे तो इनको पैसे का जो भुगतान है ये रूबल में करे, क्योंकि रूबल क्या है, ये रूस की आधिकारिक मुद्रा है। कुछ लोग चले जा रहे हैं डॉलर लेके, भैया हमारे पास पाँच हज़ार डॉलर हैं और आप हमको इतना तेल दे दीजिए, तो ये भगा दे रहा है, कह रहा है डॉलर फालर नहीं चलेगा हमारे यहाँ, अमेरिकी मुद्रा यहाँ पे लेके मत आओ, क्योंकि ये अपनी मुद्रा का प्रभुत्व बढ़ाना चाहते हैं। कौन? व्लादिमीर पुतिन। अगला प्रश्न है कि केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि योजना को मार्च 2022 से बढ़ाकर कब तक जारी रखने की मंजूरी दे दी है? तो देखिए जो आ, प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर निधि योजना है ये अब दिसंबर 2024 तक चलेगा। ये योजना है क्या, मैं आपको थोड़ा सा सरल शब्दों में बताऊंगा। आपने देखा होगा कि कोरोना काल में जो है बहुत सारे ऐसे जो रेहड़ी पटरी यानी कि सड़क के किनारे जो है दुकान लगाने वाले, जो ठेले पे दुकान लगाने वाले लोग थे, उनका व्यापार नष्ट हो गया था। तो देखिए उनको बहुत ज़्यादा पूंजी की ज़रूरत नहीं है, अगर उनको दस हज़ार रुपये भी मिल जाएँ तो वो अपना बिजनेस शुरू कर सकते हैं फिर से। तो इसीलिए जो है केंद्र सरकार ने कहा चलो हम तुमको जो है बिना किसी गारंटी के दस हज़ार रुपये तक का लोन देंगे। किसके तहत? प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि योजना के तहत। तो दस हज़ार रुपये का जो है आर्थिक मदद लोगों को मिलने लगा, लोगों ने फिर से अपना जो है रेहड़ी पटरी वाला व्यापार शुरू कर दिया है। बहुत सारे लोगों को पता नहीं है, इसलिए जो है वो लोन नहीं ले पाए, कहीं से साहूकार से ब्याज पे पैसा लेकर जो है अपना काम किए। तो देखिए अब जो आपका प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर्स आत्मनिर्भर योजना है, याद रखिएगा ये बढ़कर इसकी तिथि हो गई है दिसंबर 2024, ठीक है। तो इसका जो इसको जो बढ़ाने का तारीख है ये आपका मार्च 2022 है, ठीक है। तो मार्च 2022 तक ये पहले सीमित था योजना कि इसको मार्च 2022 में ख़त्म कर दिया जाएगा, लेकिन इसको बढ़ाकर दिसंबर 2024 तक जारी रखने की मंजूरी मिल गई है। अगला कि केंद्रीय मंत्रिमंडल ने इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के लिए कितने करोड़ रुपए के अतिरिक्त वित्तीय समर्थन को मंजूरी दे दी है? तो देखिए केंद्रीय मंत्रिमंडल ने इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के लिए अभी हाल ही में 820 करोड़ रुपए के अतिरिक्त वित्तीय समर्थन को मंजूरी दी है। देखिए भारत सरकार चाहती है कि जो आपका इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक है इसका जो ब्रांचेज है ये गांव-गांव तक खुले, ताकि लोग जो है देखिए गांव में अभी भी बैंकिंग की सुविधाएं सुविधाएं जो है नहीं है। लोग आधार कार्ड से पैसे निकालते हैं या फिर वो जो कमी कमीशन वाला जो नहीं है आधार कार्ड से कि एक हज़ार रुपये निकालिए तो आपको दस रुपये सर्विस चार्ज देने पड़ेंगे और आपके पैसे निकल जाएंगे। खैर ये सस्ता भी है, अगर आप पचास साठ रुपये का सौ रुपये का पेट्रोल जला के बैंक में जाते हैं, दिन भर लाइन लगाते हैं और आप एक हज़ार रुपये के लिए लाइन में लगते हैं। देखिए छोटे लोग जो आपके हैं किसान, गरीब किसान, उनके लिए हज़ार रुपये बहुत है, आपके लिए शायद कम हो, लेकिन उनके लिए बहुत अधिक है। वो हज़ार रुपये निकालने के लिए शहर नहीं जाते हैं, वो गाँव में ही आधार कार्ड से पैसे निकाल लेते हैं, दस रुपये कमीशन देके। तो जिसको जैसी सुविधा दिखती है वैसे ही काम करता है। तो भारत सरकार ने सोचा कि, कि चलो इस मौके का फ़ायदा उठाते हैं और केंद्र सरकार ने इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में जो है कहा कि अब हम 820 करोड़ रुपए इसमें जो है डालेंगे ताकि बैंकिंग सुविधा और मजबूत हो सके। और देखिए, केंद्र सरकार ग्रामीण इलाकों में पोस्ट ऑफिस बैंकों की संख्या को बढ़ाने के लिए जोर शोर से तैयारी इसलिए कर रही है। देखिए, इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक जो आपका है, इसके सीईओ हैं जे वेंकट रामू और इसका मुख्यालय आपका नई दिल्ली में है और इसको 1 सितंबर 2018 को स्थापित किया गया था। ये डेट बहुत बार पूछा गया है कि इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की स्थापना कब हुई थी, तो 1 सितंबर 2018 को हुई थी। अगला कि हाल ही में कैबिनेट ने नक्सल क्षेत्रों में 2G मोबाइल साइटों को 4G में अपग्रेड करने के लिए कितने करोड़ रुपए को मंजूरी दी? तो देखिए, केंद्रीय कैबिनेट ने कहा है कि ये जो है जो 2G मोबाइल टावर हैं, यानी कि 2G मोबाइल साइट जो आपके हैं, उनको 4G टावर में कन्वर्ट किया जाएगा। कहाँ पर? नक्सल क्षेत्रों में। और भारत के किन किन नक्सल क्षेत्रों में किया जाएगा ये मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। स्पेशली भारत के जो 10 राज्य हैं जो नक्सल प्रभावित हैं, वहाँ पर 2G मोबाइल साइटों को 4G में अपग्रेड किया जाएगा और इसके लिए कुल दो हज़ार चार सौ छब्बीस दशमलव तीन नौ करोड़ रुपए जो है आवंटित किए हैं केंद्र सरकार ने हाल ही में। देखिए, जो आपका ये अपग्रेड करने का परियोजना जो चल रहा है 4G में, तो ये परियोजना नक्सल प्रभावित 10 राज्यों के लिए के कुछ क्षेत्रों के लिए है और 2G मोबाइल साइटों को जो है क्या किया जाएगा, इन दसों राज्यों में जो है जो नक्सल प्रभावित क्षेत्र होंगे वहाँ वहाँ पर इसको 4G में बदला जाएगा और ये बदलने का काम BSNL को दिया गया है। देखिए, केंद्रीय मंत्री के अनुसार 2542 मोबाइल साइटों में 346 जो है आपके यहाँ आंध्र प्रदेश में हैं, जिनको रिप्लेस करना है 2G से 4G में। उसके बाद फिर आपका बिहार है, बिहार में 16 प्लेसेस हैं। फिर 971 प्लेसेस छत्तीसगढ़ में हैं जो कि सबसे अधिक है। छत्तीसगढ़ सबसे अधिक नक्सल प्रभावित एक तरीके से राज्य है, इसको भी याद रखिएगा। और झारखंड जो है यहाँ पे 450 साइटें हैं, 23 मध्य प्रदेश में हैं, 125 महाराष्ट्र में हैं, चार सौ तिरासी उड़ीसा में है, 33 पश्चिम बंगाल में है, 42 उत्तर प्रदेश में है और तिरपन तेलंगाना में है। ये सभी नक्सल प्रभावित क्षेत्र हैं। यहाँ पर 2G टावरों को 4G में अपग्रेड किया जाएगा। अगला है कि विश्व स्टेशनरी दिवस 2022 की स्थिति को मनाया गया। तो देखिए, विश्व स्टेशनरी दिवस 2022 को हमने 27 अप्रैल को मनाया है। देखिए, प्रत्येक वर्ष यानी कि हर साल अप्रैल के अंतिम बुधवार को विश्व स्टेशनरी दिवस के रूप में मनाया जाता है और ये वर्ष मतलब इस वर्ष जो है ये दिन जो है 27 अप्रैल को पड़ा था, इसीलिए हमने 27 अप्रैल को विश्व स्टेशनरी दिवस 2022 सेलिब्रेट किया।
देखिए, वर्ष 2022 से हर साल इस दिवस को मनाया जा रहा है। हर महीने मतलब हर साल के अंत क्या नाम है, अप्रैल महीने के अंतिम बुधवार को, ठीक है। तो अप्रैल महीने का जो अंतिम बुधवार पड़ेगा उसी दिन ये मनाया जाएगा। और ये दिन जो है मैग्ना कार्टा के निर्माण की आठ सौवीं वर्षगांठ का सम, के सम्मान के लिए चुना गया था। अगला कि एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2022 में भारत ने कितने पदक जीते? देखिए, हाल ही में एशियन कुश्ती चैंपियनशिप का आयोजन किया गया था, जिसमें भारत ने 17 पदक जीते और इन 17 पदकों में एक स्वर्ण पदक, पाँच रजत पदक और 11 कांस्य पदक शामिल हैं। इसको याद रखिएगा। कभी-कभी पूछेगा टोटल पदक कितने जीते हैं, कभी पूछ लेगा कि कितने स्वर्ण पदक जीते हैं और रजत और कांस्य भी कभी-कभी पूछ लेता है। तो याद रखिएगा सत्रह पदक भारत ने जीते हैं एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में, जिसमें एक स्वर्ण था, पाँच रजत था और ग्यारह कांस्य था। और स्वर्ण पदक के विजेता रहे रवि कुमार दहिया। इन्होंने पुरुषों की संतावन किलोग्राम फ्री स्टाइल कुश्ती श्रेणी में ये स्वर्ण पदक हासिल किया था। तो केवल स्वर्ण वाले का नाम याद रखिए रवि कुमार दहिया। बाकी सबसे अधिक पदक किसने जीते हैं? जापान ने। एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में जापान ने, देखिए जापान ने कुल 21 पदक जीते थे और पदक तालिका में ईरान दूसरे स्थान पर रहा 15 पदकों के साथ, और तीसरे स्थान पर कजाकिस्तान रहा 21 पदक के साथ, और भारत पांचवें स्थान पर रहा पदक तालिका में 17 पदकों के साथ। देखिए यहाँ पे आप चौंक रहे होंगे कि 15 पदक के साथ ईरान दूसरे स्थान पर कैसे आ गया। तो देखिए इसने स्वर्ण पदक जो है अधिक जीते थे, ठीक है। तो स्वर्ण पदकों के आधार पर जो है रैंकिंग तैयार की जाती है, कौन किस स्थान पर है। अगला कि झारखंड में कौन सा जिला देश का पहला जिला बन गया है जिसके हर गांव में पुस्तकालय है? देखिए झारखंड का एक जिला है जामताड़ा। बहुत सारे लोग झारखंड से होंगे, कितने लोग झारखंड से कमेंट बॉक्स में बताइए। देखिए जामताड़ा जिले में जो है अब आपके जो है एक नई जानकारी मैं बता देता हूँ कि जामताड़ा जिले में हर ग्राम सभा में, ग्राम पंचायत में एक सामुदायिक पुस्तकालय बन गया है और लगभग आठ लाख की आबादी वाले इस जिले में छः ब्लॉक के तहत कुल 118 ग्राम पंचायतें हैं और प्रत्येक पंचायत में एक सुसज्जित पुस्तकालय है जो कि सुबह नौ बजे से शाम पाँच बजे तक छात्रों के लिए खुला रहता है। तो इसको याद रखिएगा कि झारखंड का जामताड़ा जिला भारत का पहला ऐसा जिला बन गया है जिसके हर गांव में पुस्तकालय है। और झारखंड की बात करें तो देखिए इसकी राजधानी रांची है, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जी हैं और झारखंड के राज्यपाल हैं रमेश बैस जी। तो ये थे आपके आज के सभी धमाकेदार प्रश्न। अगर आप वीडियो को लाइक करना भूल गए हैं तो उसको लाइक कर दीजिए। हर व्यक्ति को लाइक करना जरूरी है। देखिए लाइक करने का कोई पैसा नहीं लगता है, इसलिए इसमें कंजूसी मत किया कीजिए। देखिए आज क्वेश्चन आपके का पहला प्रश्न आपके लिए कि स्लोवेनिया के नए प्रधानमंत्री कौन बने, बताइए। नहीं पता है तो कल का वीडियो देख के उसको रिवाइज कर डालिएगा। और दूसरा था, दूसरा प्रश्न आपके लिए कि भारत की हज समिति के नए अध्यक्ष कौन बने, बताइए।
और अगला कि champions of the earth life time achievement award 2021 जो है किसको दिया गया बताइए। देखिए कल के वीडियो में जितने भी प्रश्न थे बहुत ही सेलेक्टिव थे, मान के चलिए पेपर में छपने वाले प्रश्न हैं। कल का वीडियो देख उसको रिवाइज कर डालेगा। और देखिए आज के क्वेश्चन का चौथा प्रश्न है कि विश्व टीकाकरण सप्ताह किस तिथि को मनाया गया बताइए, कब से कब तक मनाया गया। और पांचवा की Laureus sportsman of the year 2022 का पुरस्कार किस, किसे दिया गया है बताइए। और अब हम बात करेंगे कल के पूछे गए सभी क्वेश्चन आपके के सही उत्तरों की। तो का पहला प्रश्न था कि विश्व बौद्धिक संपदा दिवस कब मनाया गया, तो देखिए इसको हमने 26 अप्रैल को सेलिब्रेट किया है और 26 अप्रैल को ही हमने international Chernobyl disaster remembrance day भी मनाया है। और देखिए अभी हाल ही में जो आपका formula one Emilia Romagna grand prix 2022 आयोजित किया गया था, तो इसमें जो है विजयी हुए मैक्स वर्स्टप्पन, यानी कि मैक्स वर्स्टप्पन ने जो है formula one Emilia Romagna grand prix 2022 का खिताब जीता। और जो आपके एलन मस्क हैं, इन्होंने भी हाल ही में ट्विटर कंपनी को जो है 44 बिलियन डॉलर में खरीद लिया है। अमाउंट याद रखिएगा, यही एग्जाम में पूछा जाएगा। और पांचवा था कि केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने हाल ही में किस शहर में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स के दूसरे संस्करण का उद्घाटन किया है, तो देखिए ये शहर बेंगलुरु है। तो इसी के साथ वीडियो समाप्त होता है। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए, और अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसको एक लाइक ठोक के और इसको शेयर कर दीजिए कम से कम 3 से 4 लोगों को। जय हिंद।